हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। renukazcooking में आप सभी का स्वागत है। आजकल मार्केट में स्ट्रॉबेरी बहुत मिल रही हैं, इसीलिए आज हम इससे एक Dessert बनाएंगे, Strawberry Cobbler। इस Dessert में Batter को बेकिंग ट्रे में डालेंगे और उसके ऊपर से स्ट्रॉबेरी को फैला लेंगे। जब हम इसे बेक करने के लिए रखते हैं तो Batter स्ट्रॉबेरी को कवर कर लेता है, जिससे टॉपिंग और किनारे उसकी क्रिस्पी हो जाते हैं और स्ट्रॉबेरी का जो जूस है वो Batter में एब्जॉर्ब हो जाता है, जिससे कि बीच से ये बहुत ही सॉफ्ट रहता है। इसे हम अपनी पसंद की किसी भी आइसक्रीम के साथ सर्व कर सकते हैं। चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने बहुत सारी strawberries ली हैं, जिन्हें कि धोकर साफ़ कर लिया है और रफली चॉप कर लिया है। आप इसे अपनी पसंद के भी किसी शेप में काट सकते हैं, जैसे कि राउंड या लंबे लंबे पीसेस, किसी भी तरह से काट सकते हैं। मैंने यहाँ पर इन्हें रफली चॉप किया है। स्ट्रॉबेरी चॉप हो गई हैं। अब इन्हें हम एक अपने बड़े बोल में निकाल लेते हैं। अब मैंने यहाँ पर आधा कप पिसी हुई चीनी ली है। बस चीनी को मिक्सर में डाला और पीस दिया। अब इसे भी हम अच्छी तरह से strawberries के साथ मिक्स कर लेंगे। इससे हमारी स्ट्रॉबेरी सॉफ्ट हो जाएंगी और इसमें से जूस बाहर निकल आएगा, जो कि हमारे Batter के साथ कंबाइन होके बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। अब एक बोल में हम 1 cup Refined Flour maida ले लेंगे और चौथाई कप, 1/4 कप पिसी हुई चीनी और आधा चम्मच Baking Powder डाल लेंगे और इन ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं चौथाई cup, 1/4 cup Melted Butter, ये घर का ही बटर है जिसे कि मैंने मेल्ट कर लिया था, और साथ में 1 cup दूध जो कि रूम टेम्परेचर पर ही लिया है। इसे हम थोड़ा-थोड़ा डालकर इसमें मिक्स कर लेंगे। इस Batter में कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे। हमें यदि दूध कम लग रहा है तो हम थोड़ा सा और भी ले सकते हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच Vanilla essence डाल देंगे फ्लेवर के लिए। इसे भी मिक्स कर लेते हैं। और हाँ, मैं इसमें पहले नमक डालना भूल गई, तो 1 Pinch नमक भी डाल लेंगे। यह स्ट्रॉबेरी की टैंगीनेस और स्वीटनेस को बैलेंस करता है। Batter फ्री फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। यदि Batter थिक लग रहा है तो थोड़ा सा दूध और डाल लें।
अब मैंने यहाँ पर सेवन बाई सेवन इंच की एक बेकिंग डिश ली है, जिसे बटर से ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो घी या ऑयल किसी से भी ग्रीस कर सकते हैं। और अब इस Batter को बेकिंग डिश में पोर कर लेंगे। हमने जो स्ट्रॉबेरी ली है ना, वो भी सॉफ्ट हो गई हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट हो गई हैं और इनका जूस भी अलग हो गया है। अब इन strawberries को हम Batter के ऊपर फैला देते हैं। ये Batter पूरी तरह से कवर हो जाए, इस तरह से हम फैला लेंगे। और इसमें जो जूस निकला है उसे भी इस Batter के ऊपर ही डाल लेंगे। जब ये जूस Batter के साथ बेक होता है तो केक इसे पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे कि इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। सारी strawberries को हम अच्छी तरह से फैला के इसमें डाल लेंगे, जिससे कि ये पूरी तरह से कवर हो जाए। अब हम इसे ओवन में बेक करने के लिए रख देते हैं। इसके लिए मैंने ओवन को पहले से ही प्रीहीट करके रखा है। इसे हम 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर करीब 30 minutes के लिए बेक करने के लिए रख देंगे। इसे बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे। केक फूलने लगा है, थोड़ा-थोड़ा ब्राउन भी होने लगा है। इसे हम बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करते हैं। अब हम इसे ओवन से बाहर निकाल लेते हैं और रूम टेम्परेचर पर ही ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब ये ठंडा हो गया है, इसकी प्लेटिंग भी कर लेते हैं। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है। ये काफ़ी सॉफ्ट बना है। आप इसे कुछ एक्स्ट्रा strawberries या व्हिप्ड क्रीम या अपनी पसंद की कोई भी आइसक्रीम के साथ इसे सर्व कर सकते हैं, या फिर इसे ऐसे भी खा सकते हैं। मैंने इसे यहाँ पर चॉकलेट आइसक्रीम के साथ सर्व किया है। इस डिश को बनाते समय अपनी चॉइस से हम strawberries और शुगर को थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपके पास यदि ओवन नहीं है तो हम इसे माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। इसके लिए हम सिक्स minutes के लिए हंड्रेड परसेंट हीट पर और उसके बाद फाइव मिनट के लिए सेवेंटी परसेंट हीट पर बेक कर लेंगे। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो अब ज़रूर कर दें। अगली वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। Bye bye.